मेठी मट्री वनाने के लिए दोस्तों हमने ली हुई हैं एक कटोरी मैदा आधी कटोरी शक्कर दोस्तों मैंने ली हुई है मलाई यह मैंने फ्रेस मलाई ली हुई है एक कटोरी लिया हुई है मैंने रिफाइन डॉल ली हुई है हमने तिल यह मैंने धुली हुई तिली ली हुई है आप चाहें तो फ्लेवर के लिए सौप यह जो भी आपको फ्लेवर पसंदों कोई भी जिसमें मैं डाल रहे हूं मैंदा, अब हम डालेंगे इसमें आदी-कटोरी सूजी, आदी-कटोरी शकर, इसको मैंने पीसा नहीं है, यह मैं ऐसी ही सकर यूज कर रहे हूं, और डालेंगे दोस्तों हम इसमें यह मलाई, अब दोस्तों चार चमची करी में इसमें ऑल डाल ले हूँ यह मैंने चार चमची इसमें रिफाइंड डॉली उच किया है अची से मिक्स करेंगे और यह आदी चमची करी दोस्तों मैं यह तिल डाल ले हूँ फ्लेवर के लिए यह दोस्तों मैंने अच्छे से मटेल को मिक्स क जली आए अब हम धीरे धीरे पानी की सायता से इसको गूत लेंगे इसको हमें थोड़ा सा टाइट माणना है थोड़ा फोड़ा करके इसमें पानी डालें इसमें दोस्तों मैंने मौटी सक्कर यूच किये जिससे हमारा जो मठ्री वनेंगी इसमें क्रंची पना जाएगा और लाँ दिखाई देंगे आप भी दोस्तों जब मीठी मठ्री बनाए तो इसमें जो भी शक्करी यूच करें उसे मोटे दानी के लिए देखी दोस्तों यह मठ्री बनाने के लिए हमारा जो मठेरियल वो तयार हो चुका है इसको मैं इच्छे से गूंद लिया है इसको दोस्तों पूरा सामें टाइट रखना है अब हम इसे बेलना स्टार्ट करें इसके लिए दोस्तों हम इस तरह से लोई तोड लेंगे और इसे बेलना स्टार्ट करेंगे ये दोस्तों देखिए मैंने इस तरह से इसको बेल लिया है अब दोस्तों हम इसके साइड से किनारी अटा देंगे इसको हम जब दुबारा लुई बनाएंगे तो इसमें यूज कर लेंगे अब हम इसे इस तरह सेप में काटेंगे आप चाहें तो मट्री को कुई भी सेप दे सकते हैं और देखिए दोस्तों मैंने इसे इस सेप में बना लिया है अब इसे एक प्लेट में रख लेंगे देखिए दोस्तों मैंने इस तरह मट्री को कट कर लिया है अब हम इसे कडाई में रिफाइन डॉल गर्म करकर डीफ्राइ करने स्टाट करेगे अब हम इसमें मट्री को डालेंगे और इसे दोस्तों लोग लेंपर पकने लेए यह देखी दोस्तों गोल्डन ब्राउन होने तक मैंने लोग लेंपर डीटाइस को कर लिया है अब दोस्तों हम इसे पेपर नेपिन पर निकाल लेंगे जिससे इसका जो भी एस्टा ओल है वो निकल जाए इसी तरह दोस्तों हमने जो सारी तयार कर लिए मठ्या इनको भी हम डीफ्राइ कर लेंगे जैस का फ्लेम हमें लोग रखना है जिससे अंदर तक सिख जाएंगी इसी तरह दोस्तों हमने इस सारी मिल्की मठ्यों को डीफ्राइ कर लिया है इसे मैंने यह पेपर नेपिन पर नि सब कर लेंगे यह देखिए दोस्तों हमारी मीठी मट्रिया बनकर रेडियो चुकी है दोस्तों अन्हें ठंडी कर खरी आप सर्फ करें क्योंकि जब यह ठंडी हो जाएंगी तो एक क्रंची हो जाएंगी और खाने में बहुत ही टेस्टी लगेंगी अब दोस्तों आप भी से अब मैं इसको टेस्ट करने जा रही हूँ बहुत ही टेस्टी और क्रंची बनी है आप लोग भी सको घर पर ट्राइक कीजिए और वंद्रा किचिन को लाइक शेर और सब्सक्राइब कीजिए